Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Union Public Service Commission संघ लोक सेवा आयोग की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये Notification है ये UPSC द्वारा फ्रेंड्स इनवाइट की गई है CDS 2 Recruitment 2021 के लिए, और आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और UPSC CDS 2 Recruitment 2021 का जो फॉर्म है ये आपके 4/8/2021 से 24/8/2021 तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर इसके फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स अब शुरू करते हैं इस वीडियो को, जिसमें हम बात करेंगे UPSC CDS 2 Recruitment 2021 online form fill up process के बारे में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स CDS 2 का ये फ्रेंड्स ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सबसे पहले देखिए अप्लाई का जो लिंक है रजिस्ट्रेशन का वो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से पढ़ेंगे, इसके बाद आप यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए सबसे पहले एंटर करना है आपका नाम, तो ये आपके मैट्रिकुलेशन की मार्कशीट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, इसके बाद आपको डीओबी सेलेक्ट करनी है, डेट मंथ एंड ईयर आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका जो फादर नेम है और आपका जो मदर नेम है वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मैरिटल स्टेटस आपका सेलेक्ट करना है। कम्युनिटी में फ्रेंड्स ये ध्यान रखिएगा, अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं या जनरल कैंडिडेट हैं तो आपको कोई ऑप्शन नहीं पूछेगा। अगर आप एससी कैंडिडेट हैं उस कंडीशन में आपको सर्टिफिकेट नंबर, ये किसने इशू किया है, तो इशू किसने किया है, तहसीलदार ने किया है, एसडीएम ने किया है, जिला मजिस्ट्रेट ने किया है, वो आपको देना है, और कब इशू हुआ है वो आपको देना होगा। ओबीसी कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पर अगर आप क्रीमी लेयर में आते हैं तो आप यस कर सकते हैं, और अगर आप नॉन क्रीमी लेयर कैंडिडेट हैं तो आप नो करेंगे और उसके बाद अपने सर्टिफिकेट की जानकारी प्रोवाइड करेंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिलता है माइनॉरिटी का। अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से आते हैं, मतलब मुस्लिम, क्रिश्चियन, जैन, सिख अगर आप हैं तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर फीस में आपको छूट नहीं मिलेगी, जनरल ओबीसी मेल कैंडिडेट को फीस में छूट नहीं मिलती। क्वालिफिकेशन क्या है आपकी, तो देखिए पास या अपेयरिंग है आप फाइनल ईयर डिग्री में, जिसमें फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स आपके पास 10+2 लेवल में है, और इसमें फ्रेंड्स आप किसी भी स्ट्रीम से पास आउट हैं आप या अपेयरिंग है, आप अप्लाई कर सकते हैं। इंजीनियरिंग डिग्री में आप अपेयर पास हैं या फिर फ्रेंड्स आप फाइनल डिग्री या उसके इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन में है किसी अदर सब्जेक्ट में, तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स इन सब्जेक्ट्स को चूज करेंगे। आपके अकॉर्डिंग कोई भी ऑप्शन को आप चूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको आपका एड्रेस देना है, तो पूरा एड्रेस आप फिल करेंगे। आपका कौन सा स्टेट है, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, आपका पिन कोड क्या है, और इसके बाद फ्रेंड्स आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर, आपकी active and valid mail ID आप यहाँ पर फिल करेंगे। तो फ्रेंड्स ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस करते समय जो स्टार्टिंग का जो ये पेज है इसमें आपको कुछ बेसिक जानकारी फिल करनी होती है और इसको यहाँ पर आप चेक भी कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप है आपके फोटो आईडी का। तो यहाँ पर कोई भी फोटो आईडी आप सेलेक्ट कर सकते हैं और जो भी फोटो आईडी सेलेक्ट करेंगे उसका नंबर आपको यहाँ मेंशन करना होगा और वही फ्रेंड्स आप बाद में अपलोड भी करेंगे सेकंड स्टेप पर, और साथ में फ्रेंड्स आपको ये अपने एग्जाम सेंटर पर भी लेके जाना होगा। डीजीसीआई द्वारा जो आपके पास सीपीएल का लाइसेंस है वो अगर आपके पास है तो आप यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद आपको देनी होगी यहाँ पर प्रेफरेंस। प्रेफरेंस कैसे देंगे तो फ्रेंड्स ये चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास बैचलर डिग्री है किसी भी स्ट्रीम में, आप I M A and O T A के लिए आप यहाँ पर जो दे सकते हैं अपनी जो प्रेफरेंस है। अगर आपके पास बैचलर डिग्री इंजीनियरिंग है तो आप नेवल अकेडमी के लिए दे सकते हैं। बैचलर डिग्री किसी भी स्ट्रीम में है और फिजिक्स एंड मैथ आपके पास टेन प्लस टू लेवल में है तो आप एयरफोर्स के लिए भी यहाँ पर अपनी जो स्ट्रीम है वो आप दे सकते हैं। आपको बस ये करना है, आप जो भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर प्रेफरेंस दे देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपके पास देखिए कोई एनसीसी सर्टिफिकेट है तो आप यस या नो कर सकते हैं। आर्म फोर्स में आप कार्यरत हैं या फिर आप सैनिक स्कूल से संबंध रखते हैं तो आप यस या नो कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर डिटेल्स को वेरीफाई करने के बाद आपको ये अपडेट का ऑप्शन भी मिल जाता है। अब यहाँ पर देखिए प्रेफरेंस में अगर आपको कोई भी एरर शो करता है, जैसे ए एफ ए में आपको एरर शो किया है तो आपको वहां पर जीरो की एंट्री कर देनी होगी, तो आपको बताएगा, ये खुद बता देगा फॉर्म कि आपको यहाँ पर ये प्रेफरेंस देनी है। उसके बाद फ्रेंड्स आप इसे अपडेट करना चाहें अपडेट कर सकते हैं, नहीं तो इस सिक्योरिटी कोड को डालकर आप यहाँ से सबमिट इसे कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस देखिए यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा और इसके बाद फ्रेंड्स आप पार्ट टू रजिस्ट्रेशन पर जा सकते हैं अपने सेकंड स्टेप को कंप्लीट करने के लिए। इसके लिए फ्रेंड्स जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे आपको registration number, date of birth और एक कैप्चा कोड डालकर सबमिट करना है लॉगिन करने के लिए। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अब पेमेंट करना होगा, तो आप पे बाय कार्ड पर क्लिक कर सकते हैं आप ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए, और कंटिन्यू टैब पर आप क्लिक कर देंगे पेमेंट को वेरीफाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने जो पेमेंट गेटवे है वो ओपन हो जाएगा और किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking की डिटेल्स को आप यहां पर फिल करेंगे अपने पेमेंट को वेरीफाई करने के लिए। पेमेंट होने के बाद ही आप नेक्स्ट स्टेप को ओपन करके आप आगे की जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपके यहां पर होगा आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड का। तो देखिए फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको यहां पर अपलोड करने हैं जेपीजी फॉर्मेट में। आपको यहां पर पिक्सल दिया गया है, इस पिक्सल में ही आप इसे अपलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आपको फोटो एंड साइन अपलोड करने में कोई दिक्कत आती है तो जैसे आपकी जो फोटो है उसको आप ओपन कर लेंगे एम एस पेंट में और यहाँ पर देखिए आपको एक रिसाइज का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से पिक्सल को आप सेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए वैल्यू आपको ऐसी पुट करनी है जो साढ़े तीन सौ से ऊपर हो और हज़ार से नीचे हो। तो आप यहाँ देख सकते हैं वैल्यूज आपकी हज़ार से कम है और यहाँ पर साढ़े तीन सौ ज़्यादा है। आप इस तरह से वैल्यूज को सेट कर लेंगे, ओके कर देंगे और उसके बाद आप फाइल पर जाकर सेव कर देंगे जेपीजी पिक्चर में और इसके बाद फ्रेंड्स आप दिए गए जगह पर इसे अपलोड कर सकते हैं। ऐसे ही आपको सिग्नेचर के लिए भी आपको पिक्सल दिए गए हैं तो साढ़े तीन सौ से ज़्यादा, हज़ार से कम पिक्सल आपको रखने हैं और अपलोड करना है। अब फोटो आईडी प्रूफ फ्रेंड्स आपको देखिए जो है पीडीएफ में अपलोड करना है।
अब यहाँ पर आप पीडीएफ में कैसे बना सकते हैं, तो फ्रेंड्स आप गूगल पर जाएंगे तो जेपीजी टू पीडीएफ का बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं कि आप जेपीजी से पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं ऑनलाइन अपने फोटोज को और अपने डॉक्यूमेंट्स को। तो उसके बाद आप यहाँ पर उसे अपलोड कर देंगे अपलोड इमेज पर क्लिक करने के बाद। तो यहाँ पर फ्रेंड्स फोटो, साइन और डॉक्यूमेंट्स के प्रीव्यू देखने के बाद आप कंटिन्यू टैब पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको फोटो आईडी प्रूफ जो आपने स्टार्टिंग में दिया है उसको आपको वेरीफाई करना है और इसके बाद अपने एग्जाम सेंटर को आप चूज कर सकते हैं, आप जो भी एग्जाम सेंटर यहाँ से लेना चाहें। इसके बाद नीचे आकर आपको यहाँ पर डिक्लेरेशन करना है, जिसके लिए आप I have declaration पर क्लिक करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है वो फाइनल सबमिट हो जाएगा और उसके बाद आप व्यू या प्रिंट एप्लीकेशन पर क्लिक कर सकते हैं। अपने registration number, date of birth और एक कैप्चा कोड डालकर आप यहाँ से सबमिट करेंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से अपने प्रिंट आउट को निकालकर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस वीडियो हमने बात की कैसे आप UPSC CDS 2 Recruitment 2021 का फॉर्म फिल कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.